नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे लाल सिंग चड़ा वर्सेज रक्षाबंदन दोस्तों दोनों ही फिल्मों चार दिन कंप्लीट हो गए तो चार दिन में इन दोनों फिल्मों का टोटल कलेक्शन कितना आगया है आज ये फिल् सब्सक्राइब करना है तो पहले मैं आपको कलेक्शन के बारे में बता देता हूँ सबसे पहले आपको बता दूब की फिल्म रक्षाबंदन ने पहले दिन कमाई थे 8.20 करोड रूपीज इंडिया नेट जो की बहुत ही कम था उम्मीदों से से बहुत कम था अक्षे कुमार की सबसे लोवेस्ट ओपनिंग इस फिल्म की रही है इस साल की बात करें तो बच्चन पांडे तदा सम्राठपर्ति राज की ओपनिंग भी इससे कई ज्यादा रही थी दूसरे दिन मतलब करें मतलब करीद भाईसटे दिन की बात करें तो थोड़ा मामली सा मतलब सुदार था इस फिल्मBO का अगर इसकी जो इविनिंग शोज है और नाइट शोज में अगर थेटर बढ़ती है तो अगर दोस्तों चार दिनों की टोटल कलेक्शन की बात करें तो रक्षाबंद्यन का वज़त है इंडिया नेट अब फिल्म का बजट करीब सतर क्रोड रुक है तो दोस्तों कल और खुलिडे है कल और शुटी का मज़ा ले सकते हैं पंद्र अगश्त देश का सवसंतरता दिवस्त तो कल फिल्म और कुछ अच्छा कलेक्शन कर सकती है उसके बाद मंगलवार से इस फिल्म का क्या ओगए देखने वाली बात होगे फिल्म के क िक्त डु्रो पाते हैं उससे तैय होगा कि फिल्मक वर्टिक्ट क्या रने वाला है अभी तक दो यह उमूद है कि फिल्म और कंपिस पर हिट नहीं होगी तक अक्षे कुमार की लगतार तिसरी प्लोप होगी क्योंकि इससे पहले बच्चत पड़े तिता सम्राट पड़ती राजवी प्लोप साभीत हो चुकी है अलांकि दोस्तों फिलम अच्छी है इसमें कोई डाउट नहीं है कि रक्षाबंदनी यह गूड मूवी इंटर्टेनिंग मूवी है फैमिली मूवी है गाने काफी बड़े हीट हो चुके है अक्षे कुमार का रोल भी अच्छा है कुछ विवादा इस पड़ फिलम में दिखाए नहीं गिए और फैमिली के साथ आप इस फिलम को देख सकते हैं लेकिन इसके बावजूत अगर कलेक् देखते हैं क्या होता है इस फिलम का महीं बात करें आमिर खान की फिलम लाल सिंग चड़ा के बारे में तो लाल सिंग चड़ा 180 करोड के बजट विए फोरेस्ट गम की ऑफिसियल रिमेक और दोस्तों चार वर्सों के बाद में सुपरिश्टार आमिर खान की वाप सी लेकिन पिछले के करम होते हो इसका पिछा नहीं चोड़ते करम की जगह में कुख करम बोलुमत ज्यादा रहेगा पिछा नहीं चोड़ते तो अमिर खान के जो पिछले करम है वह इस फिलम के आड़े आ गये थे और सुरू से भूइकोट लाल सिंग चड़ा सुरू कर दिया गया थ जिस परकार से भारतिये से ना का अपमान किया गया बारतिये से ना को अपमान जरल तरीके से दिखाया गया इंदू सेंटिमेंट्स को एक बार फिर से हैट करने की कोशिस की गई तो फिर इस फिलम का क्या होना था आप भी जानते है तो फिलम का बुरा हाल है फिलम एटी करोड रुपीज थोड़ा सा दूसे दिन के मकाबले तीसे दिन थोड़ी सी बढ़ोती देखने को मिली चोते दिन की बात करें तो आज फिल्म करीब 10 करोड रुपे के आसपास कमाई करने वाली है अब 10 करोड के 9 करोड भी आ सकते हैं अगर इवनिंग शो और नाइट श है जिसके केडिक्स और लोग बरूसा भी नहीं करते हैं कुछ फिलम कार से लिल्म ने फिल्म को बहुत अच्छी बताई है लेकिंसाहिक छणता को पश Wass chant Seb Do तो आपको यह बहुतना ही पड़ेगा तो दोस्तों में आपको बदा दूगी इस फिल्म का जो चार दिनों का टॉटल कलेक्शन है वो करीब 37.76 करोड रूपीज आए कऱेगी 40 करोड अगर बहुतना करते हैं तो अब 50 करोड के इंदर इस फिल्म का कलेक्शन पांच दिनों का रहने वाला है प्ली मंगलवार से फिल्म के क्लेक्शन में इतनी जवर्दस्त किरावट देखने को मिलने वाली है जितना आप सोच भी नहीं सकते है क्योंकि दोस्तों चुटिया समाब तो जाएगी पांच दिनों का जो ओलीडे विकेंड था वो कतम हो जाएगा इसके बाद में इस फिल्म का क्या होने वाला है क्या यह फिल्म पहुंच पाएगी अभी तो फिल्कुन उमीद नहीं है यह सो क्रोड तक होगी तो दोस्तों आज के लिए इतना आप बताईएगा आप इन दोनों फिल्म में क्या राय रखते हैं और आपको अगर आपने देखिए फिल्म में तो कौन से फिल्म आपको फसंद रही और क्यों आप अपनी राय जरूब बताईएगा साथ दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जरूब किजिएगा और दोस्तों वीडिया पसंद आया अगर आपको वीडियो तो आपको प्याल लाइक और सेयर कर दीजिएगा धन्यवाद टेक केर